नमस्कार दोस्तों इस्टेटी विद ग्यान प्रकास में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम UPPSC Pre 1998 की कुश्चन पेपर को डिस्क्स करने जा रहे हैं UPPSC अक्सर अपनी परिशाओं में अपने प्रस्तों को रिपीट कर रहा है इसलिए ये वीडियो ब कोश्चन पर आधारित हैं यानि कि हमने 1995, 1996 और 1997 का जो कोश्चन पेपर है उसके बारे हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है 1995 से लिए के 97 तक का यह जो वीडियो है इसके लिंक वीडियो के डिस्कसर में दिये जा रहे हैं अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं डिरेक् की क्रिया संपादित होती है सही जवाब होगा प्रकासि रासानिक ओर्जा ध्यान रखे कि सजीव कोश्कोजिवाओं के द्वारा प्रकासि और्जा को रासानिक ओर्जा उनके द्वारा सूरी के प्रकास की उपस्तिती में वायव से कार्बन डाई ऑक्साइड और प्रितिवी के भूमिगत जो जल होता है उसको ग्रहन करते हैं और फिर अपने लिए एक कार्बो हाइडरेट जो की पहले सरल कार्बो हाइडरेट में बदलता है उसके बाद जटिल क उसको आप याद रखेंगे आगे बढ़ते हैं कच्चे चीनी को रंगिन करने के लिए जिस चारकोल का प्रयोग होता है वह क्या है लकड़ी का चारकोल चीनी का चारकोल एनिमल चारकोल या फिर नारियल चारकोल बात करते हैं चारकोल क्या होता है तो जैसा कि आप यहाँ दिया गया है लकडी यानि कार का चारकोल एनिमल यानि जानलों की जो हड़ी होती है उसका चारकोल और नारियल चारकोल चारकॉल को बनाने की प्रक्रिया में लकडी हो, हडडी हो या फिनारील का जो तफचा होती जो काफी कठोर होती है उसको oxygen की कमी में गरम किया जाता है और गरम करने से उसके अंदर की यह वास्फ होती है वो निकल जाती है यानि कि अगर उसके अंदर जल की कोई मात्रा होती है तो बाहर निकल जाती है और इस तरीके से चारकोल का निर्माण किया जाता है तो कच्ची चीनी को रंगिन करने के लिए यानि की बिरंजी करन करने के लिए जिस चारकोल का प्रयोग होता है वो है एनिमल चारकोल ओके आगे बढ़ते हैं मलेदिया तथा डेंगू में निम्नाकित में से क्या उभनिस्ट यानि की काउमन नहीं है यह बताना है आपको तो यहाँ पर जुर दोनों में आता है इसलिए यह सही है मच्छर की काट सही दोनों होता है मानो प्रजाती दोनों सही है मच्छर प्रजाती यहाँ पर सही भी कलप होगा यह उबनिश्ट नहीं है मच्छर प्रजाती में अंतर होता है मलेदिया जो होता है मादा एना फिलीज के काटने से होता है और डेंगू जो होता है वो मादा एडीज के काटने से होता है ये बेसिक डिफरेंस है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीमी तरुप से वीडियो को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकान को प्रेस करना बिलकुर मत भूलिएगा लेकिन अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको बहुत-बहुत धन्यवाद वेतार के तार का संपर्क प्रिथिवी के धरातल को परवर्थित किया जाता है किस के द्वारा प्रोपो स्फियर के द्वारा, स्ट्रेटो स्फियर के द्वारा, आयनो स्फियर या फिर एकसो स्फियर के द्वारा जैसा कि आपको पता है कि जो हमारी पृतिवी है ये चारो तरफ से गैसों से घुरी हुई है जिसे आप कहते है वाय मंडल इस वाय मंडल को हम पाँच भागों में बाते हैं छोब मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और वाय मंडल यहाँ पर जो ताप मंडल है उसे दो भागों में बाटा जाता है देखें अगर ये आपकी पृत्वी हो गई ये हमारी पृत्वी हो गई अर्थ हो गया ये इसके उपर सबसे निकट जो मंडल होता है वायू का उसे आप क्या कहते हैं छोब मंडल कहते हैं उसके उपर जो मंडल होता है वाईव का उसे कते हैं आप समताप मंडल उसके बाद होता है आपका मध्य मंडल फिर होता है आपका ताप मंडल और उसके बाद एक बहुत ही मोटी परत पाई जाती है गैसो की इससे आप क्या कहते हैं वाय मंडल एक सो, एकस्पेयर, ओके अब यहाँ पर जो आपका य47 यह ताप मंडल है इसको आप दो भागों में बांड देते हो तो एक भाग जो नीचे वाला होता है इसे आप कहते हो आयन मंडल और जो उपर वाला हिस्ता होता है इसे आप कहते हो आयतन मंडल तो यहाँ पर बेतार के तार का प्रिधिवी से तरंगे भेजी जाती है वो इसी जो है आयन मंडल से रिफलेक्ट होकर परवारती तो कर वापस प्रिधिवी पर चली आती है और बेतार के तार का संपर्ख संभव हो पाता है तो मिदे कि आपको ब क्पिलit मुनी की द्वारा किया गया था भारती दर्शन की संख्या कितनी हैं कभी कभी यह स्वाल कोच्छा जाता है तो इंखी संख्या कुल मिला के शह है हालांकि इन छोग दर्सनों में कुछ उप साखाएं भी हैं जैसे कि मैं आपको बता देता हूं मिमानसा के अंतरगत दो साखाएं हो जाती हैं एक है पूर मिमानसा दूसरी है उत्तर मिमानसा पूर मिमानसा के प्रजपादक माने जाते हैं जैमिनी रिसी और उत्तर मिमानसा के बादरायन रिशी निया दर्सन इसके बारे में आप जानते हैं महर्शी गोतम इसके प्रत्पादक हैं सांग दर्सन का संबंध है कपिल मुनी से वैसे सिक दर्सन का संबंध है कनाव रिशी से योग दर्सन के बारे में आप जानते होंगे पातंजली से संबंधी थे रिशी पातंजली औ और वेदांत इसके तीन हिस्से हो गए है यानि तीन साखाएं हो गई है अध्वायद वेदांत में इसके बारे में आपको ड्रफिल्लिड़ पता होना चीह प्रत्यों की परिशाओं में इसे समंदित अलग लग सवाल भी कभी कभी पूछे जाते हैं सुनिता के सिधान का सबसे पहले प्रतिबादन करने वाले बहुत दारसनिक का क्या नाम था जबाप हैं पे नागारजुन और इनकी और भी बहुत एक अच्छी किताब है काफी चर्चित किताब है उसका नाम आपको पता होना चाहिए नाम है उसका माध्यमिक कारिका यह नागारजुन के द्वारा लिखी गई है एलोरा में गुफाओं तता सैलकृत मंदिरों का संबंद है केवल आपसन ए बौधों से बी बौधों तता जैन दोनों से एलोरा में जो गुफाओं और सरकित मंदिर है इनका निर्मा कब हुआ यह भी स्वाल कभी की पुछा जाता है तो इसका जवाब होगा सारे मंदिरों का निर्मार चौथी से लिके बारहमिश सतादी के बीच हुआ है ऐलोरा महराश्टरा में और अंगाबा से 30 किलोमिटर की दूरी पर इस्तित थे और अजन्ता से एकर आप बात करें तो लगबग 100 किलोमिटर बता जाता है 97 किलोमिटर की दूरी पर इस्तित थे इसके जो मंदीर हैं वो हिंदू, बौध और जैन, तीनों धर्मों से सम्मंदी थे राजी के खर्च पर हर जयात्रा की ब्योस्था करने वाला पहला भारती सासक कौन था इसका जवाब होगा यहाँ पे फिरोस तुगलक, दिल्ली पर इसने सासंग किया था 1351 से लेके 1388 तक, फिरोसा तुगलक भारत का अंतिम मुस्लिब सासक था दिपालपुल की हिंदू राजकुमारी का पुत्र था लेकिन हकूमत में कई हिंदू को उसने जबरदस्ती मुसलमान बनाया था फिरोसा तुगलक, मुहमत तुगलक का चचेरा भाई था और सिपा सलार, रजब का पुत्र था अकबर द्वारा अपनाईगी सुलह कुल जिसको कहते हैं आप सौर भौम सांतिव भाईचारा की नेती कि ओधाराना निम्नांकित में से किस पर आधारित थी राजनेतिक उधारता, धार्मिक सहंसिलता और उधारवादी सांस्कितिक दिश्टिकोन तो यहाँ पर आपसन डी सही होगा इन सभी पर आधारिती यानि कि राजनेतिक उधारता, धार्मिक सहंसिलता और उधारवादी सांस्कितिक दिश्टिकोन से समद्नीती आगे बढ़ते हैं भारत में किस अस्थल की खुदाई से लओ धात के प्रचलन के प्राचिनतम प्रमाण मिले हैं देखें ये प्रस्थन काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पुछा भी गया है और इसका उत्तर होगा ऑप्शन भी अंतरंजी खेडा अंतरंजी खेडा भारत में पाया जाता है कहां पर उत्तर प्रदेश में अब उत्तर प्रदेश में इसकी लोकेशन क्या है ये भी आपके मन में आ रहा होगा तो एटा ये जन्पद है इसके बारे में आप जानते होंगे एटा जन्पद में गंगा की सहायक नदी है काली नदी तो काली नदी के तड़ पर अंधरजी खिड़ा इस थी थे काफी चर्चित जगह हैं और इसकी खोज हुई थी 1961-62 में अलेकजंडर करिंगरम ने इसकी खोज की थी द्रामीड सली के मंदिरों में गोपूरम में क्या तात पर है गोपूरम के बारे में बात हो रही है गोपूरम किसे कहा जाता था गर्वगरी दिवारवप्रकी के चित्रकारी सिखर नहीं तोरण के उपर बने अलंक्रित्व भहमंजरा भहवन को कहा जाता था गोपूरम वह मुगर समराथ जिसने सरवार्धी संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की कौन था अकबर औरंगजेव हुमायू और साजहां देखे एक बात आप यहाँ ध्यान रखिएगा कि माल लेजिए अगर सो अधिकारी थे उसमें ऐसा नहीं था कि यहाँ पर असी अधिकारी हिंदू थे और बीस मुस्लिम थे नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं था यहाँ पर ऐसा था कि संख्या में कुछ अधिक यानि कि जैसे कि यहाँ पर सही उत्तर क्या है आपका औरंग जेब है तो औरंग जेब ने 33 प्रत्षत यानि 100 में से 33 जो अधिकारी थे वो हिंदू अधिकारी थे इसके अलावा अकबर, हुमायू और सहाजा ने भी हिंदू अ फिस्दी जहाँगीर ने 20 और सहाजा ने 24 फिस्दी हिंदू अधिकारी थे निवक्ति कि थी अलाव कि औरंग जेब ने 33 फिस्दी हिंदू अधिकारी थे जो कि इन लोगों से काफी अधिक है जहाँगीर के दरबार में पंच्छियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था और यहाँ पर सही जवाब आपका होगा option D उस्ताद मंसूर उस्ताद मंसूर को जहाँगीर ने नादिर उल अस्र की उपाधी दी थी यह काफी important है कभी कभी यह भी पुछे जाता है और एक और चित्रकार रता था जहाँगीर के दरबार में अब्दुल हसन जिसे जहाँग संसी यहाँ पर सही होगा केवल वासुदे उसे जो यूनानी समराट थे वो हिंदु धर्म से काफी अधिक प्रभावी थे यूनानी समराट मेनांडर ने नाग सेंसे बहुत धर्म की दिख्षा लिथी तता एंटिपाल कीर्स के राजदूत हेलियोडोरस ने भागवत धर्म को सुचार किया था हैधियोडोरस ने बेस नगर विर्जिसाम में गरौन तथके हैं स्थापना भी की थी निम्रिकित में से कौन सी हखटना माहरास्ट्रा में घटित हुई थी यह बताना है आपको भील बद्रो कौल बद्रो रंपा बद्रो या फिस संथाल बद्रो तो महा आर्जस्त बंदोबस्त के समय यह विद्रू हुआ था जिसे भील विद्रो के नाम से जाना जाता है कोल विद्रो का संबंद है छोटा नाकपूर से संथाल विद्रो का संबंद है बिहार से और रंपा विद्रो का संबंद है आंध प्रदेश से सुराज पाइटी के गठन से कौन कौन सम्बंदित हैं सुभाचन रबो, सियारदास, जबालाल नहरू, मोतिलाल नहरू तो यहाँ पर कौन कौन यानि कि दो लोगों का नाम बताना है तो यहाँ पर option B और option D यह दोनों यहाँ पर सही हैं सियारदास और मोतिलाल नहरू सुराज पाइटी की अस्थापना कब हुई थी? एक जनवरी 1923 को हुई थी सियारदास ने मोतिलाल नहरू, बिठल भाई पटेल, मदन मोहन मालवी और जैकर के साथ मिलकर इलहाबाद में कांग्रेस से अलग होकर स्वराज पाइटी बनाई थी सियारदास यानि की चितरंदन दास स्वेंग इसके अध्धक्ष बने थे और इसके सच्चु बने थे मोतिलाल नहरू अब यहाँ पर देखिए एक सब्द छूट गया है अलग आगे बढ़ते हैं 1857 के बरेली बिद्रो का नेता कौन था यह बताना है आपको और आपको बता दें कि 1857 का जो करांटी थी यह बहुत महान कांद्री मानी जाती है और यहाँ पर जो अलग अलग प्रांट थी थे वहाँ पर अलग अलग लोगों को नियूक किया गया था करांटी के लिए और यह दिन शित किया गया था 10 मई 1857 लेकिन कुछ कारणों से यह करांटी सही समय पर अगर कहें तो कम्निकेशन के अभाव में यह सफल नहीं हो सकी अब बात करते हैं खान भादूर कुवर सिंग मौलवी अहारा ओवध में लडाई लड़ रहे थे विर्जिस कादिर लखनों में मोर्चा सम्हा ले थे और इसी के साथ जहांसी में रानी लक्षी बाई और कानपूर में नाना सहाब ये लोग अठाउ-सताओन की किरांती में मोर्चा सम्हा ले थे कौन सुमलित नहीं है? लाड कानवालिस, लाड वेलेजली, लाड अलोजी, लाड कैनिंग और इनकी नितियां है लाड कानवालिस, अस्थाई बंदोबस, ये सही है लाड वेलेजली, सहाइक संधी, बिलकुल सही है लाड अलोजी, ब्यपगत सिद्धान, ये भी सही है Lord Kenning उच्चितम निस्कैता यह गलत है उच्चितम निस्कैता का जो सिधानत है यह Sir John Lawrence से संबंदित है किसे? Governor General Sir John Lawrence यह नétais अफ़गानिस्तान से संबंदित थी तो आपका सही option क्या हुआ? D मुंडा विद्रो का नेता कौन था? आपको बताते के मुन्दा बिद्रो के बारे में थोड़ा सा जान लेना आपका ज़न जरूरी होगा मुन्दा जनजातियों ने 58 सधी से लेके 20 सधी तक कब से? कई बार अंग्रिजी सरकार और भारती सासकों जमीदारों के खिला बिद्रो किये थे विर्षा मुंडा के नित्रुत में 19 सदी के आखरी दसक में किया गया मुंडा विद्रो 19 सदी में सरवार्धिक महत्पूर जनजाती आंदलोनों में से एक है इसे उल गुलान क्या उल गुलान ये थोड़ा नाम लोग मारे गए थे इसमें हजारों की संक्या में मुंडा आजिवासी सहे दुए थे मसूर समाशास्त्री और मानव ज्यानी कुमार सुरेश सिंग ने विर्षा मुंडा के नेत्रुत में हुए इस आंदलन पर विर्षा मुंडा और उनका आंदलन ये किताब लिखी है विर्षा मुंडा और उनका आंदोलन ये किताब का नाम है लिखा है किसने कुमार सुरेश सिंग ने नील आंदोलन का जम कर समर्थर करने वाले हिंदू पैट्रियेट के संपादक कौन थे सही जबाब आपको होगा आपसन भी हरिश चंदर मुखर जी नील आणदोलन कब से कब तक चला ये 1869-1860 में हुआ था सुरुवात का भूई थी सितंबर 1869 में बंगाल के नाधिया जिली के गोमिनपूर गाउं से सुरुवात के थी दिगंबर विश्वास और विश्डू विश्वास नाम के दो किसानों ने हिंदू पैट्रे के संपादक हरिश चंदर मुखर जी ने इसका बहुत समर्थन किया था अपने पत्र के माध्यम से इन्होंने किसानों से के सोसन सरकारी पक्षपात अधिकारियों की जो है नेतिया जो गलत नेतिया थी उस आदि इसके बारे में काफी चीज़े ने लिखी थी और काफी मुखर रह थे उसके बारे में स्वराज मेरा जम से दधिकार है और मैं इसे ले कर रहूँगा यह कथन तिलक ने भारती दाश्टी कांग्रेश के किस अधिवेशन में ब्यक्त किया था और यहाँ पे सई जवाब आपका होगा ओप्सन डी लखनौ 1911 में उन्होंने कहा था यह बात तिलक से पहले दादा भाई नौरोजी ने 1906 का अधिवेशन जो की कलकत्ता में होगा था उसमें में सुराज की मांग कर चुके थे अन्य रजवारों के भारत में बिले के बाद भी किन तीन राज्यों ने भारत में सामिल होने से बिलम किया था चार राज्यों का यहां पर सेट दिया गया है आपको बताना है कि सही सेट कौन सा है यहां पर आप्शन B सही मना जाएगा जुनागर्ण हैदराबाद जमू और कस्मीर तो आए थोड़ा से इसके बारे में जान लेते हैं कि इनका बिले भारत में कब हुआ कस्मीर का बिले कब हुआ कस्मीर का बिले हुआ था भारत में 17 अक्टूबर 1948 को राजा हरी सिंग्ह ने INSTRUMENT OF ACCESSION यानि कि बिले पत्रपा हस्ताक्षर करके जम्मू कस्मीर का बिले भारत में कर दिया था हैदराबार का बिले ततकालिंग रिमंत्री सरदार बल्लब भाई पटेल दौरा कराएगी पुलिस कारवाई से 17 सितंबर 1947 को संबह हुआ था और जूनागड का जो सासक था वह पाकिस्तान भाग गया था तो इसलिए महाँ पर जन्मत संग्रह करवाया गया और जन्मत संग्रह के आधार पर 9 नॉम्बर 1948 को इसे भारत में मिला लिया गया भारत में इसका बिले कर दिया गया था ये तारिखें याद रहिएगा काफी इंपोर्टेंट है कभी के इसके बारे में भी पुछा जाता है ओके निमन में से किसके द्वारा किसके किसके भारत में सर्वोच नियाले की अस्थापना हुई यानि कि किस अधनियम के द्वारा भारत में सर्वोच नियाले की अस्थापना हुई थी यहाँ पर सही भी कल्प होगा option A regulating अधनियम, regulating act 1773 ठीक है आपको बता दें कि इसी नियम के द्वारा कलकत्ता में एक सुप्रीम कोड के स्थापना होई थी प्रधान नयाधिस बनाया गया था किसको सर, एलिजा, इंपय को और इसके लावाँ तीन और नयाधिस थे उनका नाम था Chambers लेमैस्टर और हाइड जो कार छेतर था कलकत्ता में अस्थापित हुए इस सुप्रीम कोड का कोलकाता, यानि कि तरकालिन कलकत्ता था इसका नाम अब बदल गया है तो कलकाता वा आसपास जो एरिया था वो इसके नयाए छेतर में आता था लेकिन अगर दोनों पक्षो की सुख्रिती हो तो या कोड पूरे भारत के केस की सुनवाई कर सकता था महात्मा गादी द्वारा दच्षड अफरीका में प्रकासित की गई पत्रिका का नाम क्या है जबाब इस तो होगा इंडियन ओपिनियन लेकि ये पत्रिका काफी इंपॉर्टेंट है और मैंने देखा है कि ये भीगत कई परिशाओं में पुछा गया है इसलिए आप इसको याद रखेंगे महत्मा गाधी द्वारा दक्षड अफरीका में प्रकासित कीगी पत्रिका का नाम था इंडियन ओपिनियन हलाकि महत्मा गाधी के द्वारा जो भी अकबार और पत्रिकाएं लिखी गई है उनकी लिस्ट क्या है इसके बारे में आप नोट का लिजेगा अपने जो है नोट बुक में काफ़ इंपॉर्टेंट है पुछा भी जाता है अक्सर फ्रांसिसी दक्कर में सकती अस्थाफित करे में असपल रहे क्योंकि चार ओप्सन दिये गए हैं और यहाँ पर सबसे और विकारण थे जो फ्रांसिस्यों के पराजय के और बने थे जैसा कि फ्रांसिस्यों का यूरोप में उलजना प्रसासनिक भिनता कमपनी की गठन में भिनता नौसेना की भूमिका बंगौल में अंगरेजों का आधिपत्य वसैनिकों का प्रभाव और डुपले का उत्तरदाईत और निर्भान ये कुछ और भी कारण है इनकी वज़े से फ्रांसिश्चों की पराजे हुई थी फ्रेंट्स ये वीडियो का इंड है और उमेदे की वीडियो आपको डिफिनिटली पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया तो आप लाइक जरू कीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिल सकें कि हम आपके लिए और भी ऐसे क्वेस्टन ला सकें एल्टी ग्रेड और यूपी पीसेस के साथ यूपी पीसेस की परिश्चों के त्यारी अगर आप कर रहे हैं तो जो सीरीच चल रही है इसको आप बिल्कुल भी ना छोड़ें थैंस पर वाचिंग अगर आपने अभी ते चल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवस करनें बेल आइकां को जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो जो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके थैंस पर वाचिंग गाड ब्लेश यू अल